Good morning everyone, start करते हैं हमारे आज के सेशन को। आज के सेशन स्टार्ट करने से पहले छोटी सी बात जो मुझे आप तक पहुंचानी थी और आप लोग से भी बातें करनी है क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया। देखो एक्चुअली कई सारे बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे थे सर थर्ड सेमेस्टर स्टार्ट कीजिए, तो फाइनली मैंने थर्ड सेमेस्टर को स्टार्ट कर दिया है। एंड सॉरी फॉर that, आपको काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट करना पड़ा। एक्चुअली मेरे पास भी थोड़ा टाइम का शॉर्टेज था और मेरे भी एग्जामिनेशन चल रहे थे, इसलिए मैं वीडियो प्रॉपर टाइम पे अपलोड नहीं कर पा रहा था। बट स्टिल आज से आपके प्रॉपर वीडियो आएंगे, ठीक है। और रही बात नोट्स की, जो कि काफ़ी बच्चों का प्रॉब्लम है, तो नोट्स के लिए आपको इस लेक्चर के लास्ट में, ठीक है, मैं अपना व्हाट्सअप नंबर दूंगा और आपको उस नंबर पे सिर्फ हाई लिख के मैसेज करना है, आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। और प्लीज़ ट्राई करना कि ग्रुप में आप लोग फालतू का मैसेज ना करो, गुड मॉर्निंग गुड नाइट का मैसेज, ठीक है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं सबको डिस्टर्ब करता है। तो बेहतर होगा कि काम का बात करें, नहीं तो फिर आप ग्रुप से एग्जिट कर दिए जाओगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज कौन सा सब्जेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं, I hope आपको हिंट मिल गया होगा। हम लोग क्रॉप प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। इससे पहले भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है राइस के बारे में, तो यदि आपने राइस वाला लेक्चर नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, मैं लिंक ग्रुप में अपलोड कर दूंगा, आप लोग वहां से जाके देख सकते हो, ठीक है। उसका नोट्स भी मैंने ग्रुप में प्रोवाइड कर दिया है। तो देखो हम लोग जो क्रॉप प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी है उसको दो फेज में पढ़ना है। एक सेमेस्टर थर्ड के अंदर आपको खरीफ क्रॉप के बारे में पढ़ना है और सेमेस्टर फोर के अंदर आपको रबी क्रॉप के बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो हम लोग खरीफ क्रॉप में जितने भी क्रॉप आते हैं जो आपके सिलेबस में है उसको हम लोग अच्छे तरीके से पढ़ते हैं। और यहाँ पे काफ़ी अच्छा मतलब ये सब्जेक्ट होता है मार्किंग करने का, क्योंकि आपको यहाँ पे चीज़ें कन्फाइंड है, आपको सिर्फ उसके डेटा याद करते जाना है, आपके नंबर नहीं कटेंगे, ठीक है। तो चलो आपको बोरियत नहीं समझना है, काफ़ी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज का लेक्चर है sorghum के ऊपर। देखो सबसे पहले हम लोग देखते हैं sorghum दिखता कैसा है। यदि आपने नहीं देखा है sorghum के प्लांट्स को तो आप यहाँ पे देख लीजिए, sorghum कुछ इस प्रकार का दिखाई पड़ता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग आते हैं sorghum के ऊपर और जानते हैं इसका क्या है कॉमन नेम, किस पे ग्रो करता है, किस टाइप के सॉइल चाहिए। तो देखिए sorghum का कॉमन नेम क्या है, sorghum को मोस्टली किस नाम से लोग जानते हैं, जो कि हर एक जगह पे यूज होता है। कॉमन नेम का क्या मतलब हुआ कि एक ऐसा नेम जो कि हर एक जगह पे यूज होता हो, जिसको लोग ज़्यादातर यूज करते हैं। तो sorghum इटसेल्फ आ एक कॉमन नेम है, ठीक है। इसको हम लोग sorghum के अलावा ज्वार भी बोलते हैं। तो कंफ्यूज मत करना, कहीं पे ज्वार लिखा हुआ है तो मतलब सर ये तो हम पढ़े ही नहीं थे। अरे भाई sorghum को ही तो बोल रहा है ये ज्वार, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं करना है। इसका बोटेनिकल नेम क्या है, sorghum बाइकोलर। एक चीज हमेशा याद रखना, जब भी आप exam में बोटेनिकल नेम मेंशन करते हो तो नीचे की तरफ जो आप लिखे हो बोटेनिकल नेम, उसके नीचे की तरफ आप क्या कीजिए, सेपरेट अंडरलाइन कीजिए। यहाँ पे एक ही में हो गया है सेपरेट, वहाँ पे आपको अंडरलाइन करना होता है, तभी जाके आपको नंबर मिलेंगे, नहीं तो आपका नंबर कट जाएगा। हर एक एग्जामिनर का नज़र इसी पे होता है, बच्चा अंडरलाइन किया है नहीं किया है, ठीक है। चलिए फिर ये कौन से फैमिली से बिलोंग करता है, ग्रामिनी। ग्रामिनी का दूसरा नेम पता है आपको, कॉस, वेरी गुड। इसका दूसरा नेम होता है पोएसी, ठीक है। It is also known as grass family, ठीक है। तो हमने क्या पढ़ा अभी तक, Sorghum का कॉमन नेम Sorghum भी होता है, ज्वार होता है, बोटेनिकल नेम Sorghum बाइकोलर। मेरे साथ बोलते जाइए ताकि आपको भी याद हो जाए, आपको इसको एज इट इज याद करना है। कौन सा फैमिली से बिलोंग करता है, ग्रामिनी या पोएसी, ठीक है। आगे बढ़े, नौ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम लोग देखते हैं Sorghum के ऊपर। Sorghum को हम लोग camel crop बोलते हैं, आपके competitive examination point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Sorghum is also known as camel crop. अब आपके माइंड में आ रहा होगा सर Sorghum और कैमल का क्या रिलेशन है आपस में, क्यों हम लोग इसको camel crop बोलते हैं? इसलिए बोलते हैं कि कैमल आप देखे होंगे वैसे एरिया में पाया जाता है जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गर्मी पड़ती है और काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे ड्राउट होता है, सूखा होता है, वहाँ पे वो अपने आप को बेटर ग्रो कर पाता है, बेटर सर्वाइव कर पाता है। जस्ट इसी तरह से Sorghum भी आपका एक ऐसा क्रॉप है जो ड्राउट रेजिस्टेंट है, जो कि एक्सट्रीम हाई कंडीशन में भी अपने आप को ग्रो कर लेता है। इसलिए हम लोग Sorghum को रिलेट कर दिए हैं कैमल के साथ। So sorghum is also known as camel crop. Is it clear everyone? Now come to the next point, sorghum crop for fodder purpose. I hope so आपको पता होगा फोडर का मतलब क्या होता है। फोडर का मतलब होता है ऐसा क्रॉप जिसका यूज हम चारा पर्पस के लिए करते हैं। चारा का मतलब क्या हो गया कि ऐसा, ऐसा क्रॉप जिसका यूज हम केटल के फीड में करते हैं, ठीक है, उसको क्या बोलेंगे, फोडर क्रॉप बोलते हैं। तो Sorghum भी एक फोडर क्रॉप की तरह वर्क करता है, बट कब, जब उसमें 50% से ज़्यादा फ्लावरिंग हो जाते हैं तब, ठीक है। आप जब उसमें 50% से कम फ्लावरिंग होते हैं उस स्टेज को बोलते हैं नी स्टेज, ठीक है। आप देख पढ़े होंगे Sorghum में एक स्टेज होता है नी स्टेज, इसको ग्रोथ एंड डेवलपमेंट स्टेज बोल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे क्या होता है कि Sorghum का जो प्लांट होता है उसमें कई सारे लीफ लगे होते हैं, ठीक है। और इस स्टेज में आप जब फीड कराओगे केटल से तो एज अ फोडर पर्पस, तो आपके एनिमल, आपके केटल है उसका डेथ भी हो सकता है। ऐसा क्यों, ठीक है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब ये नी स्टेज में होता है ना तो इसके लीफ में कुछ हाईली टॉक्सिक केमिकल्स पाए जाते हैं, जैसे कि आपका हाइड्रोजन साइनाइड, आपका प्रूसिक एसिड, ठीक है। इसके अलावा एक और होता है ढूरिन एसिड। ये कुछ ऐसे हार्मफुल केमिकल हैं जो कि उसके लीफ में पाए जाते हैं और जब इसको केटल फीड करेगा तो उसकी डेथ हो जाती है, ठीक है। इसलिए हम लोग Sorghum को फोडर पर्पस में यूज़ कब करेंगे, जब उसमें 50% से ज़्यादा फ्लावरिंग हो गया है तब, ठीक है, क्योंकि बाद में इसका कंसंट्रेशन जो है काफ़ी लो हो जाता है, वो फिर इफेक्ट एनिमल पे नहीं करेगा, ठीक है। Is it clear everyone? चलो ठीक है, वेरी गुड, आगे मूव करते हैं।
नो देखो sorghum का कुछ ऐसा वैरायटी है जिस देखो मोस्टली क्या करते हैं, sorghum को हम लोग खरीफ क्रॉप में लगाते हैं, लेकिन कुछ इसका ऐसा वैरायटी है जो कि रबी सीजन में भी अपने आप को बेटर ग्रो करता है और अच्छा यील्ड देता है। वो वैरायटी है आपका एम थर्टी फाइव फर्स्ट, ठीक है। देखो एक वैरायटी है सी एस एच फर्स्ट, इसके बारे में तो सबसे पहले जान लो, ये फर्स्ट हाइब्रिड वैरायटी है sorghum का जिसको 1964 में बनाया गया था, ठीक है। और ये जो C S H first variety है वो ड्राउट, मतलब अगर आपका फील्ड जो है वो काफ़ी सूखा है या फिर आपके फील्ड के अंदर सॉल्ट का कंसंट्रेशन काफ़ी ज़्यादा है तो फिर भी वहाँ पे ये सी एस एच फर्स्ट वाला वैरायटी है sorghum का, वो ग्रो कर जाएगा, ठीक है। तो C S H first, first hybrid variety है sorghum का जिसको 1964 में डेवलप किया गया था। ये ड्राउट और सैलिनिटी टॉलरेंट वैरायटी है। Is it clear? No. देखो sorghum की बात करें तो sorghum एक सी फोर प्लांट है। आई होप सो आपको सी थ्री प्लांट क्या होते हैं, सी फोर प्लांट क्या होते हैं, कैम प्लांट क्या होते हैं पता होगा, ठीक है। मैं यहाँ पे डिस्कस इसका नहीं करूँगा क्योंकि इसको मैंने प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर पढ़ाया हुआ है, ठीक है, आप वहाँ से जाके पढ़ सकते हो। साथ में एक बात और जान लीजिए, sorghum एक एनुअल प्लांट है। What is annual plant? Annual plant ऐसे प्लांट होते हैं जो अपना लाइफ साइकिल एक सीजन में क्या करते हैं, कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। Now sorghum is a cross pollination crop. I hope आपको पता होगा सेल्फ पॉलिनेशन क्या होता है, क्रॉस पॉलिनेशन क्या होता है। तो sorghum एक क्रॉस पॉलिनेशन क्रॉप है। इसका जर्मिनेशन टाइप एपी हाइपोजियल है, ठीक है। दो तरह के जर्मिनेशन होते हैं, एक होता है एपीजियल, एक होता है हाइपोजियल। एपी का मतलब एबव द सॉइल और हाइपो का मतलब बिलो द सॉइल, ठीक है। तो ये टर्म आप बच्चा से पढ़ते आए हो तो इसको मैं यहाँ पे बस आपको बता दिया कि दो तरह के जर्मिनेशन होते हैं। एपीजियल मतलब हो गया एबव द सॉइल, सॉइल से ऊपर की तरफ ग्रो कर रहा है, और हाइपोजियल मतलब बिलो द सॉइल, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ इसकी क्लाइमेट की बात करें तो sorghum जो है वो मोस्टली वार्म क्लाइमेट में इसको चाहिए, ठीक है। sorghum को मोस्टली वार्म क्लाइमेट चाहिए, बट फिर भी आप ये जो है वो कई अलग-अलग तरह के कंडीशन में भी अपने आप को ग्रो कर लेता है, ठीक है। Sorghum plant can be tolerate high temperature, मैंने बताया आपको, इसलिए इसको हम लोग camel crop भी बोलते हैं। ये हाई टेम्परेचर में भी अपने आप को टॉलरेट कर लेता है। इसको वाटर का रिक्वायरमेंट कितना चाहिए, 350 मिलीमीटर, ठीक है। इसको कितना वाटर चाहिए, 350 मिलीमीटर, काफ़ी कम वाटर चाहिए, ठीक है ना। चलो नो इसकी टेम्परेचर की बात करें तो देखो फ्रेंड्स, टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो इसको ऑप्टिमम, मतलब इसका एक होता है ना ऑप्टिमम का मतलब इतना पे हम अपने आप को कंफर्टेबल फील कर रहे हैं, तो उसका जो कंफर्टेबल टेम्परेचर है वो आपका 32 टू 35 डिग्री सेल्सियस है। यहाँ पे ये अपने आप को कंफर्ट फील करता है। लेकिन अगर हम बात करें कि इतना मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं तो क्या तो कम से कम आपको 8 टू 10 डिग्री सेल्सियस तक कम से कम ये वैलिडिटी है। इससे कम जाओगे तो आपका जो sorghum का क्वालिटी है वो ख़राब होने लगेगा, पौधा आपका मरने लगेगा। तो 8 टू 10 से और कम नहीं जा सकते हो, इतना तक आप जा सकते हो मिनिमम, और मैक्सिमम 36 टू 38 जा सकते हो। इससे ऊपर जाओगे तो फिर आपका जो sorghum है वो भी प्लांट आपका मरने लगेगा, उसकी क्वालिटी ख़त्म होने लगेगी, ठीक है। और अगर आप इस पे मेंटेन करते हो तो आपका sorghum का जो प्लांट है वो बेटर ग्रो करेगा, ठीक है। तो टेम्परेचर के बारे में हो गया, आगे बढ़ते हैं और इसके सॉइल की बात करते हैं। देखो, इस पहले मुझे बताओ ये सॉइल टेक्सचर क्या होता है। देखो, आपने पढ़ा होगा सॉइल साइंस के अंदर सॉइल टेक्सचर में तीन चीज़ आते हैं, सैंड, सिल्ट, मैं हिंट दे रहा हूँ यहाँ पे, थोड़ा रिवाइज करवा देता हूँ, सैंड, सिल्ट और क्ले। अगर किसी सॉइल के अंदर आपको देखो सॉइल टेक्सचर क्या बताता है कि सॉइल के अंदर सैंड का परसेंटेज कितना है, सिल्ट का परसेंटेज कितना है, क्ले का परसेंटेज कितना है, ठीक है। तो जस्ट जो आपका sorghum के लिए सॉइल टेक्सचर है वो है क्ले लोम और लोम, मतलब लोमी सॉइल होगा तो भी चलेगा और क्ले लोम होगा तो भी चलेगा, ठीक है। तो इसको कैसा सॉइल चाहिए, लोमी सॉइल या क्ले लोम सॉइल चाहिए। नाउ हम पीएच की बात करें तो पहले तो मुझे आप ये बताओ कि किसी भी क्रॉप को कल्टीवेट करने के लिए ऑप्टिमम पीएच कितना होता है। तो देखो, किसी भी क्रॉप को कल्टीवेट करने के लिए जो ऑप्टिमम पीएच होता है वो आपका 6.5 टू 7.5 होता है। एग्जैक्ट बात करें तो 7 होता है, ठीक है। 7 से थोड़ा आगे जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा सा पीछे जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं, इसको नेग्लिजिबल मानते हैं। बट एग्जैक्ट आपसे पूछा है तो 7 और ऑन एन एवरेज पूछा है तो 6.5 टू 7.5 ये क्या होता है आपका अच्छा माना जाता है क्रॉप के, किसी भी क्रॉप के कल्टीवेशन करने के लिए, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो अब देखो आपका जो sorghum है उसे कितना पीएच चाहिए, इसे चाहिए 6.0 टू 8.5। अब कहीं आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर आपने बताया कि किसी भी क्रॉप को कल्टीवेट करने के लिए जो ऑप्टिमम पीएच चाहिए वो 7 चाहिए या फिर 6.5 टू 7.5 चाहिए, ठीक है। तो अगर इससे कम हो जाएगा या फिर इससे ज़्यादा हो जाएगा तो क्या होगा? देखो, अगर 6 से आपका इधर जाओगे ना, मतलब काफ़ी कम कर दोगे, 6.5 टू 5.5 इधर जाओगे तो माइक्रो न्यूट्रिएंट जो होते हैं उसकी टॉक्सिसिटी बढ़ने लगेगी, जैसे आपका आयरन, एल्यूमिनियम का कंसंट्रेशन काफ़ी बढ़ने लगेगा, ठीक है। और 7 से इधर जाओगे 8 9 की तरफ तो आपका कैल्शियम, मैग्नीशियम का कंसंट्रेशन बढ़ने लगेगा, ठीक है। और 7 पे जो सारे एलिमेंट होते हैं वो अपने आप को एक लिमिट अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं, इसलिए हम लोग बोल सकते हो कि जो आपका क्रॉप होते हैं वो अपने आप को बेटर ग्रो करते हैं 7 के रेंज के आसपास, क्योंकि यहाँ पे सारे न्यूट्रिएंट एक मिनिमम कंसंट्रेशन में जितना आपकी क्रॉप, क्रॉप को चाहिए उतना में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं।
आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ बताया है कि ये जो है वो बेटर आपका सॉलिनिटी और अल्कलिनिटी टॉलरेट क्रॉप है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नौ, अब हम बात करते हैं सीड रेट की। तो देखिए कॉमन यदि आप sorghum का यूज़ कॉमन तरीके से कर रहे हो, मतलब आपका जो sorghum है उसको आप कॉमनली यूज़ कर रहे हो, तो उसके लिए सीड रेट चाहिए 12 से 15 केजी पर हेक्टेयर। और फोडर पर्पस के लिए आप कल्टीवेट किए हो sorghum को तो thirty two thirty five K G per hectare इसका सीड रेट होता है, ठीक है। नौ डेप्थ की बात करें तो एक पॉइंट आप याद यहाँ पे लेके चलिए, उसके बाद मुझे आप बताइएगा कि sorghum का जो डेप्थ है वो किस टाइप का है। मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बताता हूँ, उसको आप साइड में नोट कर लेना कहीं पे। देखो जो स्मॉल सीड होते हैं, जो छोटे सीड होते हैं, उसका सीड डेप्थ होता है आपका थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। आपको बतलाना है कि मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद आप मुझे बताएंगे कि sorghum का सीड छोटा है, मीडियम है या फिर लार्ज है, ठीक है। दूसरा जो नॉर्मल साइज़ का सीड होता है उसको सीड डेप्थ चाहिए फाइव सेंटीमीटर, और जो बड़ा साइज़ का सीड होता है, लार्ज साइज का जो सीड होता है, उसको सीड डेप्थ चाहिए सिक्स टू सेवन सेंटीमीटर। तो आप मुझे बताइए sorghum का जो सीड होता है वो किस कैटेगरी में आता है, स्मॉल में, नॉर्मल में या लार्ज में? Of course you are right, three to four बोल रहा है, that means कि इसका जो सीड है वो छोटा होता है, ठीक है। तो इसका सीड डेप्थ कितना चाहिए, थ्री सेंटीमीटर। I hope इसको आप कभी नहीं भूलेंगे, इसको आप कहीं पे साइड में नोट कर लीजिएगा, ठीक है। नो इसके हम स्पेसिंग की बात करें तो इसका स्पेसिंग होता है forty five into twelve centimetre, ठीक है। चलिए नो प्लांट पॉपुलेशन की बात करें तो इसका जो प्लांट पॉपुलेशन होता है one lakh eighty thousand plants आपको दिखाई पड़ेंगे, और सोइंग टाइम इसका होता है last June to first week of July, ठीक है। चलिए नो मेन्योर एंड फर्टिलाइज़र की बात करें तो F Y M farm yard manure इसको ten to fifteen ton per hectare चाहिए, और एन पी के इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, एन पी के और एन पी के कितना चाहिए इसको, हंड्रेड फिफ्टी फोर्टी, ठीक है। नाइट्रोजन इसको चाहिए हंड्रेड के जी पर हेक्टेयर, फॉस्फोरस चाहिए फिफ्टी के जी पर हेक्टेयर और पोटेशियम चाहिए फोर्टी के जी पर हेक्टेयर, ठीक है। चलिए नौ अब हम बात करते हैं मेजर डिजीजेज जो कि sorghum में आपको दिखाई पड़ता है। ये है आपका डिजीज़, कुछ डिजीज़ का नेम है, और ये आपके पैथोजन जिसकी वजह से डिजीज़ कॉज हो रहा है। जैसे हम बात करते हैं डॉनी मिल्ड्यू, ठीक है। डॉनी मिल्ड्यू की बात करें तो इसमें क्या होता है, मोस्टली मैं बता दे रहा हूँ कुछ कुछ क्या होता है इसमें। आपको डॉनी मिल्ड्यू में जो आपका लीफ होता है वहाँ पे जो आपको यहाँ पे येलो येलो स्पॉट दिखाई पड़ेंगे, ठीक है। ये मैं आपको पढ़ाऊंगा प्लांट पैथोलॉजी के अंदर कि क्या क्या डिजीज़ होते हैं, उसके क्या सिम्टम होते हैं। तो फिलहाल अभी आप यहाँ पे देख लो, डाउनी मिल्ड्यू जो कि sorghum में होता है और किसकी वजह से होता है, पर प्रोनो एस्क्लेरोस्पोरा sorghum, ठीक है। फिर आपका है एंथ्रेसाइट, जिसको हम रेड रॉट भी बोलते हैं, ये होता है कोलेक्टोट्राइकम ग्रामिनिकोलम के वजह से। रस्ट की बात करें तो पक्सीनिया परप्यूरिया, एर्गोट या इसको सुगरी डिजीज भी बोलते हैं, पूछा गया है which of the following is known as sugary disease, ergot को बोलते हैं, ठीक है। ये किसकी वजह से होता है, एस्पेसिलिया सोर्गी। ग्रेन स्मट जिसको हम लोग कवर स्मट भी बोलते हैं, ये किसकी वजह से होता है, अस्पे-, अस्फेसेलोथेका सोर्गी के वजह से। नेम थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, दो तीन बार पढ़ोगे याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं कुछ इंसेक्ट, ठीक है, जैसे कि आपका है Athrigona varia soccata, shoot fly, मतलब ये ऐसे इंसेक्ट हैं जो क्या करते हैं, अ, sorghum में डिजीज कॉज करते हैं, ठीक है। कोंटाटिमा सोर्गिकोला, ये है sorghum मिड्स। फिर आपका पेरिग्रिनस मेडिस जो कि सूट बग भी इसको बोलते हैं, ठीक है। मतलब ये इंसेक्ट हैं, इसके ये जूलॉजिकल नेम है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नौ हम बात करें इसके मॉइस्चर परसेंटेज और हार्वेस्टिंग टाइम की, तो अब कब जानोगे कि आपका जो sorghum का प्लांट है उसको हम हार्वेस्ट कर सकते हैं अब, तो उसकी आप ग्रेन्स को छू के देखिए, अगर उसका ग्रेन हार्ड है, ठीक है, जो उसका ग्रेन आपको हार्ड दिखाई पड़ रहा है, दैट मीन्स कि ये सही स्टेज है हार्वेस्टिंग करने का, ठीक है। और उस टाइम जो इसका मॉइस्चर परसेंटेज होता है वो 25% से भी कम होता है। याद रखिएगा sorghum को हार्वेस्टिंग करने टाइम इसका जो मॉइस्चर परसेंटेज होता है वो 25% से कम होना चाहिए, ठीक है। और हार्वेस्ट कब करोगे, जब ग्रेन का ग्रेन जो है वो क्या हो जाए, हार्ड हो जाए। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। नो इसके यील्ड की बात करें तो यील्ड जो है वो अगर आप इरिगेटेड कंडीशन में किए हो तो 25 टू 30 क्विंटल मिलेगा आपको, और फॉडर पर्पज़ के लिए किए हो तो 300 टू 400 क्विंटल पर हेक्टेयर, ये इसका यील्ड है, ठीक है। तो आई होप सो आपको क्लियर हो गया होगा एवरीवन, और कोई डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हो हमारे WhatsApp group पे ही, ठीक है। आप कमेंट में भी पूछ सकते हो, मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई कर दूंगा। और नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक होगा वो हम लोग आप जो आप कमेंट कर सकते हो क्या नेक्स्ट आप क्या किस क्रॉप के बारे में पढ़ना चाहते हो, ठीक है ना। और मैं आपको बताया था कि लास्ट में मैं अपना व्हाट्सअप नंबर बताऊंगा, तो मेरा व्हाट्सअप नंबर है nine one zero two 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 eight eight three two. आप इस नंबर पे हाई लिख के मैसेज करेंगे तो इस जो आपका लेक्चर है इसका पीडीएफ वहाँ पे अपलोड कर दिया गया है, आपको वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। फिर thank you so much everyone, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं नेक्स्ट कौन से क्रॉप के बारे में आप पढ़ना चाहते हो, ठीक है। चलिए फिर ओके बाय।